नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आशीष और आप देख रहे हैं LearnWell चैनल। दोस्तों, लास्ट वीडियो में हमने देखा था एमआरपी रेट ऐड करके सेल्स invoice में और भी चीज़ें हमने ऐड किया था एमआरपी रेट के साथ साथ में। तो यहाँ पे जैसे मैं ये invoice एक ओपन करता हूँ तो इसमें आप देख सकते हैं इधर एमआरपी रेट इसका दिख रहा है टू थाउजेंड रुपीज़। आपकी सेलिंग रेट आपने जितने में सेल किया वो दिख रही है और साथ में जो भी जैसा आप नॉर्मल invoice करते हैं। तो इसमें क्या हो रहा था कि अपना आइटम का एमआरपी भी यहीं पे दिख जा रहा था। इसी तरीके से हमने last purchase last sale rate किस तरीके से डालना है वो भी हमने देखा था। तो आप यहाँ पे साथ में ही लास्ट सेल परचेज रेट ये चीज़ें भी डाल सकते थे। तो TDL अगर आपने बना के देखा होगा तो ठीक है, अदरवाइज अभी भी आप बना सकते हैं दोबारा से। पुरानी वीडियो एक बार देख लीजिए, ज़्यादा अच्छा रहेगा। क्योंकि आज की वीडियो में जो मैं बताने जा रहा हूँ, अभी तक क्या हो रहा था कि यहाँ पे हम लोग जो ये एमआरपी रेट जो डाल के रखे हैं ये प्रिंट में नहीं आ रहा था। अगर आपको प्रिंट में इसको लेना है तो वो कैसे कर सकते हैं। अब जैसे प्रिंट में यहाँ पे अगर अपन देखते हैं इसको, तो यहाँ पे ये चीज़ें आती है, अपनी आइटम डिस्क्रिप्शन आ गया, एचएसएन आ गया, क्वांटिटी, रेट वगैरह बाकी चीज़ें हैं। इसमें कैसा हो कि हम लोग यहीं पे एक एमआरपी का भी कॉलम एक ऐड कर दें तो हमारा जो एमआरपी का वहाँ पे आ रहा है invoice में, वो चीज़ यहाँ प्रिंट में आने लगे। एमआरपी का ही नहीं, आप किसी भी चीज़ को अगर यहाँ पे एडिशनली आप प्रिंट में दिखाना चाहते हैं तो चीज़ें आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। तो कैसे ऐड करेंगे चलिए देखते हैं। तो इसके लिए हम लोग अभी कोडिंग करेंगे। तो जो लास्ट फाइल हमने एमआरपी वाली बनाई थी उसमें हमने और भी कुछ चीज़ें ऐड किया था, लास्ट सेल रेट वगैरह भी आपको मैंने बताया था, तो आप उसको पूरी वीडियो देख लेना पुरानी वाली, तो उसमें और अच्छे से आपको क्लियर हो जाएंगी चीज़ें। अभी इसमें हम लोग प्रिंट वाले कोड को ऐड करेंगे, कैसे हम लोग प्रिंट में उस ऑप्शन को इनेबल कर सकते हैं कि हमारा एमआरपी या और भी जो भी चीज़ें हैं वो अपने प्रिंट में चली जाएं आइटम के बाजू में वाले कॉलम में। तो दोस्तों इसके लिए सेम हमें जैसी प्रीवियस कोडिंग हमने किया था वैसे ही करना है। यहाँ पे ब्रैकेट लेना है, इसमें लिखेंगे दोस्तों हैश के साथ में लाइन, कॉलम का चिन्ह लगाएंगे, अभी लिखेंगे E X P I N V column one. तो अब यहाँ पे कॉलम वन क्या है, E X P I N V क्या है, तो एक बार इसको समझ लेते हैं। तो अगर मैं इसको प्रिंट में चलता हूँ तो अभी जैसे यहाँ पे आपको दिख रहा होगा एस एल, एस एल के नीचे लिखा है एन ओ डॉट। तो एस एल वाली जो लाइन है, एस एल वाली लाइन जिसमें डिस्क्रिप्शन भी लिखा है, एस एन भी लिखा है, ये सारी चीज़ें लिखी हैं। तो ये हो गया दोस्तों column one, E X P I N V column one हो गया ये वाली लाइन। और जिसमें एन ओ नंबर वाली लाइन लिखा है तो वो कॉलम टू हो गया। यहाँ पे जैसे ब्लैंक दिख रहा है तो ये कॉलम टू वाला है। अगर आपको एमआरपी मान लीजिए एमआरपी ऊपर में लिखना है, उसके नीचे में रेट लिखना है, तो आप कॉलम टू का भी यूज कर सकते हैं रेट लिखने के लिए, या तो आप उसको ब्लैंक रख सकते हैं। तो अभी जैसे हमने कॉलम वन जो लिखा हुआ है, तो कॉलम वन लिखने से क्या होगा हमारा, इसके सामने में आएगा डिस्क्रिप्शन ऑफ गुड्स जहाँ पे हेडिंग डली हुई है, इसके सामने में एमआरपी लिखा रहेगा। अगर कॉलम टू वहाँ पे करेंगे तो इसके नीचे में एमआरपी लिखा रहेगा। ये जो डिस्क्रिप्शन ऑफ गुड्स है इसके सामने ना हो के थोड़ा सा नीचे में रहेगा नंबर्स के सामने में। तो अभी आप समझ गए होंगे कि कॉलम वन कॉलम टू यहाँ पे क्या है। तो आप अपने हिसाब से चेंजेस कर सकते हैं। आपको जहाँ भी लिखना है एमआरपी रेट को, इसकी हेडिंग को, तो आप कॉलम वन कॉलम टू उस हिसाब से चेंज कर सकते हैं। अब यहाँ पे हम लोग ऐड करेंगे लेफ्ट फील्ड आफ्टर, किसके बाद ऐड करना है हमें, डिस्क्रिप्शन टाइटल के बाद में। डिस्क्रिप्शन टाइटल के बाद में हमें ऐड करना है। यहाँ पे आप कुछ भी एक नाम दे सकते हैं, L W M R P I कर देता हूँ या वी कर देता हूँ, एम आर पी voucher, ऐसा करके। तो अब ये डिस्क्रिप्शन टाइटल यहाँ पे जो है, ये जो डिस्क्रिप्शन ऑफ गुड्स करके आ रहा है, ये टाइटल के बाद में हमें ऐड करना है, तो इसलिए हमने वहाँ पे डिस्क्रिप्शन टाइटल लिखा। उसके बाद में ही एम आर पी रेट हमारा ऐड हो जाएगा। अब इसमें और भी चीज़ें अगर आपको लिखनी है साथ में, अब एक तो हेडिंग हो गई, हेडिंग के लिए तो अपन लिखेंगे ही, तो यहाँ पे हेडिंग के लिए क्या करेंगे, लोकल लिखेंगे। लोकल के बाद में यहाँ पे फील्ड लिख देंगे। फील्ड के बाद में ये जो हमारा यहाँ पे हमने जो नाम दिया हुआ है, इस नाम को यहाँ पे पेस्ट कर देना है। और इन्फो लिखेंगे। इन्फो के बाद में आपको जो भी नाम वहाँ हेडिंग में चाहिए, एमआरपी चाहिए या और कुछ भी नाम चाहिए, वो नाम आपको यहाँ पे टाइप कर देना है। तो अब ये वाला नाम जो है वहाँ पे दिखने लगेगा। सेम ऐसे ही आपको और भी चीज़ें इसमें, जैसे आपको स्मॉल रखना है, बोल्ड करना है, उसका टाइटल को एमआरपी वाले को कैसा रखना है वो आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। नॉर्मल रखना है जैसे बाकी की तरह है। तो हमें अभी यहाँ पे जो बाकी चीज़ें जैसी दिख रही हैं वैसे ही हमें सेम बनाना है, ताकि इसमें invoice के साथ में वो चीज़ें मैच करे, अलग से ना दिखे। तो इसके लिए भी बाकी चीज़ें नॉर्मल रखना है, कैसा रखना है, सभी चीज़ें करेंगे। इसको थोड़ा ऊपर कर देता हूँ। तो अब हमने जो ये लिखा हुआ इसी को आपको कॉपी कर देना है पूरे को, दो तीन बार आप कॉपी कर लीजिए सभी चीज़ें लिखने के लिए। अब यहाँ पे यहाँ तक तो ठीक है, ये field M R P V info. अब यहाँ पे जो इन्फो आ रहा है हमारा, यहाँ पे हमें चेंज करते जाना है। अब सबसे पहले तो जो पुरानी चीज़ें हैं वहाँ पे स्टोरेज जो वहाँ पे पहले से बना हुआ है invoice के लिए, उसको डिलीट कर देना है। तो यहाँ पे डिलीट करेंगे, D L E T E लिखेंगे और यहाँ पे लिखेंगे क्या डिलीट हो रहा है, स्टोरेज वहाँ का। ठीक है, अब यहाँ पे टाइप लिख देंगे, टाइप हमारा स्ट्रिंग, मतलब ये वर्ड में हम लोग लिख रहे हैं, ये स्ट्रिंग आ जाएगा। अलाइन कहाँ से करना है, बीचों बीच दिखे तो उसके लिए अलाइन कर सकते हैं। अलाइन कर दीजिए सेंटर। विड्थ वगैरह कितनी रखनी है, कितना चौड़ा दिखे वहाँ पे, विड्थ रख देते हैं। एमआरपी है, वैसे छोटा नाम है फिर भी टेन रख देते हैं। और बॉर्डर वगैरह कैसी रखनी है, स्टाइल कैसा रखना है, वो सब चीज़ें यहाँ कर सकते हैं। जैसे इधर स्टाइल कर देते हैं तो स्टाइल अपना नॉर्मल है वहाँ पे, तो नॉर्मल भी यहाँ पे भी रखेंगे। तो इधर स्मॉल नॉर्मल, और क्या कर सकते हैं, बॉर्डर रखना है तो बॉर्डर रख देते हैं। और लेफ़्ट साइड में अपना बॉर्डर रहेगा ताकि अपना नाम, आइटम का नेम और एमआरपी दोनों सेपरेट हो जाए। तो इधर थिन लेफ़्ट कर देते हैं। तो ये दोस्तों हो गया हमारा वहाँ पे एमआरपी कॉलम को ऐड करने के लिए। अब एक बार इसको सेव करते हैं और चल के टैली में चेक करते हैं। इसको सेव कर दिया मैंने। अब आपको TDL कैसे लोड करना है वो आपको पता ही होगा, अगर नहीं पता है तो यहाँ पे हेल्प में जाना है, TDL एंड एड ऑन में जाना है। इधर मैकल मैनेज लोकल TDL आता है। इधर आके आपको फाइल चूज कर लेनी है, आपके डेस्कटॉप में है कहाँ पे है, या उसका पथ आपको डायरेक्ट यहाँ पे पेस्ट करके इसको सेव करा देना है। तो अपनी फ़ाइल ये लोड हो जाएगी। लोड होने के बाद में इसका एक बार देखते हैं कि किस तरीके से वहाँ पे एमआरपी लिख के आ रहा है। चलते हैं प्रिंट में। हाँ तो दोस्तों अभी आप देख सकते हैं अपना डिस्क्रिप्शन ऑफ गुड्स के सामने में एमआरपी लिख के आ रहा है। अब यहाँ पे आपको एमआरपी अगर थोड़ा सा नीचे चाहिए तो उधर जो मैंने कॉलम टू बताया था तो वहाँ पे आप कॉलम टू कर सकते हैं, तो ये नीचे में आ जाएगा। लेकिन ये सब के साथ में मैच करे इसलिए अपने को ऐसा ही रखना ज़्यादा सही रहेगा। अब इसमें हमें ये तो हेडिंग हमने डाल दी, अब इसमें हमें एमआरपी का रेट भी लेके आना है, तो उसके लिए क्या करेंगे, तो अब हमें इसी के नीचे में अपना नेक्स्ट कोड वहाँ पे लाने के लिए जो भी उसका डिटेल है एमआरपी को लाने के लिए लिखना है। फिर से वापस से यहाँ पे ब्रैकेट लेंगे, हैश के साथ में लिखेंगे लाइन, लाइन में अपना E X P I N V invoice details लिखेंगे, ब्रैकेट को क्लोज कर देंगे यहाँ पे। अब इधर ऐड करेंगे left field description D E S C. अब यहाँ पे आपको कुछ भी एक नाम देना है तो आप यहाँ पे एम आर पी फील्ड कर सकते हैं, ऐसा करके। अब ये जो एम आर पी फील्ड हमने किया हुआ है इसको हमें कॉपी कर लेना है।
और यहाँ पे ब्रैकेट में इसको लिखेंगे फील्ड और यहाँ पे पेस्ट कर देंगे। अब इसके बाद इसका क्या यूज करना है, as a name field use करेंगे क्योंकि वहाँ पे एमआरपी रेट हम लोग डाल रहे हैं तो उसमें और भी चीज़ें हो सकती हैं, नंबर से पीसेस से कितना रेट है क्या है, तो इसको यूज करेंगे नेम फील्ड। सेट एज कर देंगे। सेट एज में हमें एमआरपी का डिटेल उठाना है तो यहाँ पे डॉलर के साथ में लिखना है हमें स्टॉक आइटम एमआरपी रेट। तो डॉलर के साथ में लिखेंगे स्टॉक आइटम एमआरपी रेट। ये एकदम आपका स्पेलिंग इसका सही होना चाहिए और यहाँ पे वो हमेशा वहाँ पे दिखता रहे तो इसके लिए सेट ऑलवेज कर देंगे। Set always yes, width ten का ही रख देते हैं यहाँ पे भी, लाइन सेंटर कर देते हैं, सेंटर में आ जाए, बॉर्डर दे देते हैं वही सेम थिन लेफ्ट करके। तो ये दोस्तों हमारा हो गया कोड कंप्लीट। इसका भी इसको सेव करते हैं, फिर से एक बार TDL को लोड करते हैं। तो आपको वापस से एक बार TDL को लोड करना रहेगा उसको। अब इसको चलते हैं, ओपन करते हैं, प्रिंट में देखते हैं। तो दोस्तों अभी आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारा डिस्क्रिप्शन ऑफ गुड्स के बाद में एमआरपी वाला कॉलम जो है एकदम सही शॉर्ट आ रहा है। यहाँ पे भले ही आपको लाइंस थोड़ा सा तिरछी ज़रूर दिख रही होंगी, लेकिन ये जब आप प्रिंट निकालेंगे पेपर में तो आपको एकदम एग्जैक्ट दिखेगा वो सही शॉर्ट। अगर जैसे मैं इसको मान लीजिए प्रिंट मेरा पीडीएफ में निकाल के देखता हूँ तो मैं इसको सेव कर देता हूँ। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से आ रहा है ये। तो यहाँ पे डिस्क्रिप्शन ऑफ गुड्स, गुड्स आ गया, एमआरपी रेट आ गया, एचएसएन कोड, क्वांटिटी, ये सारी चीज़ें आ रही हैं। तो ये हमने प्रिंट में लिया हुआ है, वहाँ से सीधा हमने प्रिंट निकाला है। एक बार इसको यहाँ पे एक्सपोर्ट करके भी देखते हैं पीडीएफ में।
तो ठीक है, ये हमारा एक्सपोर्ट करने से पीडीएफ में इस तरीके से आ रहा है। अब यहाँ पे अगर आपको लाइंस में अगर कुछ जैसे ये यहाँ पे थोड़ा सा आगे पीछे अगर आपको दिख रहा है तो इधर आप छोटा बड़ा कर सकते हैं, उधर विड्थ वगैरह आपका कोड में चेंज कर सकते हैं। टेन की जगह फिफ्टीन करके देख लीजिए, ट्वेल्व करके देख लीजिए, जिसमें भी आपका सेट बैठ जाए अच्छे से वो आपका विड्थ रखिए। बाकी यहाँ पे दोनों इनवाइसेस हैं, एक हमारा ये प्रिंट से जो निकला हुआ है, प्रिंट वाले में ज़्यादा सही दिख रहा है मुझे, इधर पीडीएफ वाले में इधर ये सामने में थोड़ा सा लाइन आ जा रही है। तो इधर आप बाकी प्रिंट में भी या इधर भी सेटिंग वगैरह आप चेंज कर सकते हैं। इधर भी इनके विड्थ वगैरह सेट करने के लिए ऑप्शंस होंगे, जैसे यहाँ पे पॉइंट फाइव मार्जिन रखना है, कितना रखना है, पॉइंट टू फाइव रखना है, तो यहाँ से आप मार्जिन वगैरह सेट कर सकते हैं टैली से भी, तो आपका परफेक्ट invoice वहाँ से निकल जाएगा। एमआरपी के अलावा और भी अगर कोई चीज़ें इस तरीके से आपको वहाँ पे प्रिंट में डालनी है तो आप सेम यही कोड यूज करके डाल सकते हैं वहाँ पे दूसरी चीज़ें। अब उसमें एमआरपी जो सेट एमआरपी रेट था, ये वाला स्टॉक आइटम एमआरपी रेट, ये चीज़ें अपनी चेंज हो सकती हैं, आपको अलग चीज़ें अगर उठानी है तो। तो आप कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपको कौन सी चीज़ें उठानी है, उसमें किस में दिक्कत आ रही है, तो मैं उसमें आपको रिप्लाई कर दूंगा। ठीक है दोस्तों, तो अगर ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके ज़रूर रखिए। मैं ऐसी चीज़ें आपके लिए लाता रहता हूँ। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।